Hello everyone, welcome to AnubhaSTUDYFacts। आज हम बात कर रहे हैं गाइस MPTET के प्रीवियस ईयर पेपर के पार्ट टू के बारे में। तो हम इसमें वर्ग दो के बाल विकास के प्रश्न को डिस्कस करते हैं। पहले के जो पंद्रह क्वेश्चंस हैं हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, ये हमारा पार्ट टू है। अगर आप लोग ये सेशन पहली बार देख रहे हैं तो इससे पहले के सेशंस भी देखिए, क्योंकि क्वेश्चंस टॉपिक सेम रहते हैं तो क्वेश्चन बहुत हद तक पूछे जाने की संभावना रहती है कि हो सकता है question as it is repeat भी हो जाए, और अगर कभी रिपीट नहीं होगा तो आपको टॉपिक्स तो ही पता चल जाएंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नैदानिक प्रक्रिया क्लासिकल कंडीशनिंग पर आधारित है? Token economy, two chair technique, transference या फिर सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन। तो इसका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और कुछ चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल फैक्ट बेस्ड आएंगी, तो मेरा ये कहना है कि अगर जो भी चीज़ें फैक्ट बेस्ड आती हैं तो आप उनको अपनी नोटबुक में एक बार नोट डाउन कर लिया कीजिए। फिर बात आती है कि कौन सा गुणसूत्र है जो कि बच्चे के मेल होने के लिए जिम्मेदार रहता है, तो ये वाई क्रोमोसोम है। क्रोमोसोम वाला जो सेशन है वो मैं एक बार आपको हेरिडिटी वाले में पूरा एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। अगर आपने हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट का टॉपिक नहीं देखा है तो देख लीजिए। यदि किसी बच्चे को पढ़ने और लिखने के अलावा किसी अन्य स्कूल कार्य की कोई समस्या नहीं है तो वो बच्चे में क्या है, लर्निंग डिसऑर्डर बोलेंगे। कम्युनिकेशन बातचीत का होता है, मेंटल मतलब मानसिक रूप से, बौद्धिक मतलब वो पढ़ने लिखने में कमज़ोर है या और अदर एक्टिविटीज़ में प्रॉब्लम आ रही है। फिर बात आती है कि एक बच्चा ऐसी वस्तु की खोज करता है जहां वो पहले इसे दूसरे स्थान पर ले जाने के बाद भी पाता है, तो ये ऑब्जेक्ट परमानेंस है। अगर आपने ऑब्जेक्ट परमानेंस नहीं पता है तो पियाजे की थ्योरी चैनल पर अपलोडेड है, CDP full course by AnubhaSTUDYFacts में, वहाँ पर जाइए। पियाजे की थ्योरी से रिलेटेड दो सेशंस हैं, एक एमसीक्यू वाला सेशन भी है, उसको देखिए, वहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट परमानेंस के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। ये सेशन इसीलिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस पता चलते जाएंगे। शैशवावस्था में मानव विकास का एक मनोलैंगिक सिद्धांत है, human development from infancy onward, ये किसने दिया? तो ये दिया है सिगमंड फ्रॉइड ने। साइकोसेक्सुअल थ्योरी बोलते हैं, साइको एनालिटिकल थ्योरी भी बोलते हैं सिगमंड फ्रॉइड के द्वारा। बौद्धिक अवधारणा इससे अधिक संबंधित होती है तो रैशनल थिंकिंग से, तर्क संगत चिंतन करना, it's related to intellectual concept, intellectual development, बौद्धिक या फिर इसको हम बोल सकते हैं ब्रेन से रिलेटेड जो डेवलपमेंट हो रहा है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आप लोगों को पता लग जाएंगे कि क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जा रहे हैं। थर्टी वन सेशंस हो चुके हैं, ये थर्टी सेकेंड नंबर का सेशन है।
फिर है रोशाक जो शाही धब्बा टेस्ट है उसमें ये बिल्कुल फैक्ट बेस्ड है कि फाइव ब्लैक एंड वाइट होते हैं और फाइव कलर्ड होते हैं। जो कार्ड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, फाइव ब्लैक एंड वाइट होते हैं और फाइव कलर्ड कार्ड्स होते हैं। तो यहाँ पर देखिए, जैसे अब ये नया पॉइंट आपको मिल गया कि ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है तो आप इसको नोट डाउन कर लो। फिर आपको और इस सेशन में और भी अगर ऐसा कोई पॉइंट मिलता है जो फर्स्ट टाइम हम पढ़ रहे हैं या फर्स्ट टाइम टॉपिक में आ रहा है MPTET के प्रीवियस ईयर पेपर वाले सेशन में, तो आप उसको नोट डाउन करो। वहाँ से आपको टॉपिक्स पता लगते जाएंगे कि ये ये टॉपिक्स हैं जो कि पूछे जाते हैं और हमें इस तरीके से इन पर तैयारी करनी है अपनी। तो बहुत अच्छे से तैयारी भी हो जाएगी, साथ में आपको टॉपिक्स भी पता चलते जाएंगे, क्योंकि टॉपिक का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। घुमा फिरा कर ये एज it is question भी पूछा जा सकता है। अब है कि जब असफलताओं के लिए बचपन के दौरान दंडित किया जाता है तो बच्चे में क्या हो जाती है, अधिगम विवशता आ जाती है, लर्न हेल्पलेसनेस आ जाती है कि अगर कोई बच्चा फेल हो गया है और अगर उसको बचपन में पनिश कर दिया जाए तो लर्न्ड हेल्पलेसनेस मतलब वो, अ, सीखने में थोड़ी सी रुकावट टाइप कह सकते हैं हम इसे। तो कभी भी ध्यान दिया होगा कि हम अब टीचर्स के लिए भी मैंडेटरी हो गया है कि आप किसी भी बच्चे को मारेंगे नहीं, तो ये इसी वजह से रूल्स बनाए गए हैं। परिपक्वता अधिगम को प्रभावित करती है क्योंकि ये निम्न पर प्रभाव डालती है। तो किस पर? मोटर और कॉग्निटिव स्किल्स पर। Cognitive it's related to brain और मोटर स्किल्स जो हम एक्टिविटीज़ करते हैं। मोटर स्किल में मैंने ग्रॉस और फाइन एक्सप्लेन की है, आप इसको, अ, CDP full chapter series करके एक नई प्लेलिस्ट बनाई गई है जिसमें हम हर सैटरडे को अपना थ्योरी वाला सेशन डिस्कस करते हैं, तो वहाँ जाकर आप इस सेशन को देख सकते हैं। सेशंस देखना इसलिए ज़रूरी हो जाता है, वहाँ से हमारे कंसेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं। फिर आता है कि सामाजिक अधिगम सिद्धांत के अनुसार प्रभावी मॉडलिंग के जो चार आवश्यक है उसमें लास्ट वाला हमको ये बताना है कि फोर्थ है मोटिवेशन। अब फर्स्ट कौन सा है? Attention, retention, reproduction and fourth one is motivation. सकारात्मक कक्षा संस्कृति का निर्माण निम्न क्षेत्र के अंतर्गत होता है। तो यहाँ पर क्रिएटिंग पॉजिटिव Classroom करना है तो ये अफेक्टिव हो जाएगा। अफेक्टिव इज जो होता है, डोमेन होता है, वो इमोशन से रिलेटेड होता है और हम यहाँ पर पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं, it means it's related to emotions. सामाजिक समाज से समझ आ रहा है, साइकोमोटर यहाँ पर मोटर वाला जो मैंने अभी बताया था, cognitive it's related to our brain. सकारात्मक कक्षा मतलब हम एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं, that is affective need, भावात्मक आवश्यकता। I hope आप लोगों को सेशन समझ आ रहा है और आप लोग जो 15 क्वेश्चंस मैं करवाती हूँ उसमें आप लोग कोशिश करा करो इसको एज अ टेस्ट लिया करो। फिर है निम्नलिखित में से क्या सफलता प्राप्त करने में असफलता के लिए एक सकारात्मक तर्क स्टाइल के रूप में, में वर्णित कर सकते हैं, तो हम किसको कर सकते हैं? लैक ऑफ मोटिवेशन, प्रभाव डालने के लिए प्रेरणा और रुचि का अभाव, यहाँ पर ध्यान रखना ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालता है।
नेक्स्ट है, कुछ माता पिता नियमों की व्याख्या नहीं करते लेकिन बच्चे की, की किसी भी कीमत पर उनका पालन करने के लिए उनको मजबूर करते हैं, तो अथॉरिटेरियन होते हैं। जो अथॉरिटेटिव होते हैं वो बहुत अच्छे पेरेंटिंग स्टाइल में आते हैं, जिनको केयर भी रहती है प्लस कंट्रोल भी रहता है। लेकिन यहाँ पर केवल कंट्रोल ही कंट्रोल है, तो यहाँ पर आ जाएगा कि अथॉरिटेरियन। फिर स्टडीज इन ह्यूमन डेवलपमेंट कहाँ से, तो कॉन्सेप्शन टू डेथ, गर्भाधान से मृत्यु तक। ये डेवलपमेंट वाला चैप्टर में अगर आपने नहीं देखा है तो CDP Full Course में भी देख सकते हो, CDP full chapter wise series करके एक प्लेलिस्ट है, उसमें भी देख सकते हैं डेवलपमेंट, क्योंकि डेवलपमेंट से क्वेश्चन हमेशा पूछा ही जाता है। तो कुछ कुछ टॉपिक्स तो बिल्कुल ऐसे रिट्रो से हैं जहाँ से आना ही है, और क्या आना है वो भी लगभग लगभग तय होता ही है, तो आप लोग इनकी प्रिपरेशन करते जाइए। अब MBIT का फुल फॉर्म है तो Myers Briggs type of indicator, ये बिल्कुल फैक्ट बेस्ड है। तो गाइज यहाँ पर हमारा सेशन कंप्लीट हुआ, हमने 15 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। 15 में से आप लोग के कितने, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। सेशन पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। Thanks for watching this video.